हलो और नमस्कार दोस्तों I am Samir and welcome to the another page of Bright Diary दोस्तों अभी मैं पट्टा के कंकडबा कॉलनी में हूँ और exact location में आप लोगों को description में दे दूँगा मैं अभी एक Child Healthcare Hospital जो की कंकडबाग के राजिंदर नगर में है यहीं Savera Hospital के सामने तो मैं बता दूँगा आपको आप चेक आउट कर सकते हैं यह रूफ टॉफ सायद आप लोगों ने पहले कभी इस तरह से बिहार में देखा होगा वीडियो स्टार्ट करते हैं बेना किसी देरी के मैं पहुँच चुका हूँ पेडिकेर हॉस्पिटल के थर्ड फ्लोर पे किसी को भी यह विश्वास नहीं होगा कि यह थर्ड फ्लोर पे इस तरह का रूफ गार्डन है कोई भी देखेगा तो यहीं कहेगा कि यह ग्राउंड फ्लोर पे गार्डन है लेकिन मैं बता दूं यह थर्ड फ्लोर पे है बहुत ही सुंदर तरीके से पूरे इस रूफ गार्डन को प्राइट किया गया है बातचित करने पर पता चला कि इसको बनाना बहुत ही आसान है कोई अपने स्पेस को छोटा या बड़ा जो भी स्पेस आपके पास अवेलेबल है उसको यूटिलाइस कर सकते हैं 12-15 इंच की स्वाइल पिचिंग करनी होगी और थोड़ा सा जो पेसिक गार्डेनिंग का देखवाल है वो आपको करना होगा बहुत ही सुंदर है को पुरा व्यू देखिए देखिए ओपर टंख्या भी दिख रही है एक छोटे सा कमल का फॉंड है अभी कमल तो नहीं है इ जाएंगी वो बता रहे थे कि जरुवत की च्छोटी मोडी सब्जिया भी असानी से इस तरह के गार्डेन में उगाई जा सकती है जैसे कि नीवू मिर्च धनिया पत्ता लहसन अद्रक करी पत्ता यसी सिजनल सब्जिया भी यहां पर यह उप जा लेते हैं बहुत ही सुंद बहुत लोग अभी हरे प्लांट को पत्या को अपने घर में बालकनी में लगाते हैं तो दूज़ना है देखे हैं हाइड्रोजिकल बेनिफिट से इसका यह तेमपरेजर को बहुत हाथ तक कंच्छोल करता है गर्मी बहुत जादा है अगर आपके पास स्पेस है तो यह आप और सबसे इंपॉर्टन इसके बेनिफिट्स जो यह है कि यह हैबिटेंस है उन सभी वाइल लाइफ का वो छटचछट चिडियों का जो अभी सहर के इस कॉंक्रीट के जंगल में तलास कर रहें अपने घोसले को बहुत कम हो गई हैं चिडियां हम सभी जान रहे हैं गर्मी म झाल